नमस्कार दोस्तों, S N ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, हम एक बार फिर आपके बीच उपस्थित हुए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का जो 25 जनवरी को हुआ है CBT एग्ज़ाम में, उसको लेकर के। इस क्वेश्चनों को कुछ स्टूडेंट ने हमारे पास भेजा हुआ था, उसी क्वेश्चनों का हम आपके बीच डिस्कशन करने जा रहे हैं। दोस्तों, आप इस क्वेश्चनों को ध्यान से देखिएगा। कल जिन स्टूडेंट का पेपर है वो इस प्रत्येक क्वेश्चन को देख करके समझ करके आप जाइएगा, क्योंकि ये देखा गया है कि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं तो आपके एग्ज़ाम में भी इन क्वेश्चनों को आने की 100% संभावना होगी। और दोस्तों, और इससे आपको पता भी चल जाएगा कि क्वेश्चन का लेवल आज कैसा रहा। तो अगले दिन जिन स्टूडेंट का पेपर देने जाना है उन स्टूडेंट के लिए ये क्वेश्चन का लेवल पता चल जाएगा और क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं तो इन वीडियो में से कुछ क्वेश्चन उनको मिलने की भी संभावना रहेगी। और दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपसे हम एक निवेदन करते हैं कि मैं तो न्यू इंडियन आईटीआई कॉलेज में पढ़ाता हूं, उसकी जो सहयोगी छः संस्थाएँ हैं उन ग्रुपों में मैं अपनी ये वीडियो डालता हूं और उन सभी स्टूडेंट से मेरा निवेदन होगा कि ऑल ट्रेड जैसे electrician, fitter, welder, diesel mechanic, इन स्टूडेंट से भी मेरा निवेदन रहेगा कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और इससे क्या होगा कि हमको यूट्यूब द्वारा यूट्यूब द्वारा हमको परमिशन मिल जाएगी। जैसे दोस्तों, आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे तो हमें यूट्यूब द्वारा ऑनलाइन पढ़ाने के लिए अभी अलाउड नहीं किया जा रहा है। जब आप ज़्यादा संख्या में इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो हमें इस चैनल पे डायरेक्ट ऑनलाइन पढ़ाने के लिए परमिशन यूट्यूब द्वारा मिल जाएगी। तो मैं प्रत्येक दिन शाम को दो घंटे आपको यूट्यूब पे लाइव पढ़ाऊंगा, जिसमें एक घंटे वर्कशॉप कैलकुलेशन पढ़ाऊंगा और अगले एक घंटे में हम इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का फुल डिटेल सब्जेक्टिव आपको यूट्यूब पे लाइव पढ़ाऊंगा। तो दोस्तों, इसी को देखते हुए आपसे एक बार फिर निवेदन करता हूँ कि ये दोनों चीज़ शाम को एक एक घंटा यूट्यूब पे लाइव पढ़ाने के लिए आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है और आप ज़्यादा संख्या में इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो हमको यूट्यूब द्वारा परमिशन मिल जाएगी ऑनलाइन पढ़ाने के लिए। तो इन्हीं उद्देश्यों को देखते हुए हम आपसे उम्मीद करेंगे कि आप इसका कोई सकारात्मक रिजल्ट हमको आप देंगे। तो चलिए दोस्तों, आप इसका भरपूर सपोर्ट कीजिएगा ताकि हम आपको ऑनलाइन यूट्यूब पे वर्कशॉप कैलकुलेशन और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी पढ़ा सकूँ। और वर्कशॉप कैलकुलेशन जो होता है ना, वो सभी ट्रेड के लिए सेम होता है, जैसे electrician, fitter, welder, diesel mechanic, इन चारों ट्रेडों के लिए वर्कशॉप कैलकुलेशन वही होगा। तो उन स्टूडेंट को भी वर्कशॉप कैलकुलेशन डिटेल पढ़ पाएंगे। तो आइए दोस्तों, आज 25 जनवरी में जो क्वेश्चन आए हुए थे उसका हम डिस्कशन कर लेते हैं। ये जो 232 नंबर क्वेश्चन आया हुआ था, इसमें कह रहा है कि लीकेज करंट प्रोटेक्शन से सुरक्षा हेतु वायरिंग सर्किट के साथ कौन सा सर्किट ब्रेकर लगाया जाता है। लीकेज प्रोटेक्शन के साथ वायरिंग में प्रोटेक्शन के रूप में अर्थ लीकेज के रूप में ई एल सी बी का प्रयोग किया जाता है। ई एल सी बी का मतलब होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसमें और जो ऑप्शन है, जैसे ऑप्शन नंबर ए पे दिया है ओ सी बी, इसको कहते हैं ऑयल सर्किट ब्रेकर। बी को दिया है M C B miniature circuit breaker, और सी पे जो दिया हुआ है डी ऑप्शन पे, वो M C C B moulded case circuit breaker. M C B का ही अपडेटेड रूप होता है M C C B moulded case circuit breaker. फिलहाल यहाँ अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर से प्रोटेक्शन के लिए कहा था, इसलिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा earth leakage circuit breaker. Next जो क्वेश्चन आया हुआ था ये 233 नंबर, इसमें कह रहा है कि पावर कट ऑफ के बाद कौन से रिले अपने संपर्कों को स्थिति में बनाए रखती है। तो वो जो होती है पावर कट हो जाने के बाद भी अपने कंटेक्ट पॉइंट को बनाए जो रखती है वो रिले होती है लैचिंग रिले, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सॉरी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, लैचिंग रिले।
इस डायग्राम को देख करके ये बताना है कि ये कौन सा सर्किट ब्रेकर है। तो ये जो सर्किट ब्रेकर है ये एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है। इसको शॉर्ट में A B C B air blast circuit breaker भी कहते हैं। एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का प्रयोग हम ट्रेनों में करते हैं और इसकी रेटिंग 132 के वी ए तक होती है। तो फिलहाल यहाँ air blast circuit breaker option number B में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 235 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि सर्किट ब्रेकर को टूटने की क्षमता को मूल्यांकन किसमें करते हैं, अर्थात सर्किट ब्रेकर की रैप्चरिंग कैपेसिटी को किसमें रेटेड किया जाता है। तो सर्किट ब्रेकर की रैप्चरिंग कैपेसिटी को एमवीए में मेजर किया जाता है, मेगावोल्ट एम्पियर, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। केवीए जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, केवीए जो होती है ट्रांसमिशन लाइन को हम रेटेड करते हैं। किलोवाट जो होता है वो जनरेटर और मोटर को रेटेड करते हैं, और केवीएआर जब होता जो होता है वो किलो वोल्ट एम्पियर, इसका हम प्रयोग जब पावर फैक्टर इम्प्रूव में कैपेसिटर प्रयोग करते हैं तो उस समय कैपेसिटर की रेटिंग केवीएआर में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन था। इसमें कह रहा है कि गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कौन सा है। गैर परंपरागत यानी नॉन कन्वेंशनल, मतलब कि जिसका भविष्य में ईंधन समाप्त न होने वाला हो, जैसे डीजल है समाप्त होने वाला है, स्टीम बना रहे हैं हम, ये भी समाप्त हो जाएगा। यहाँ जो है विंड पावर जो है ये समाप्त होने वाला नहीं है, हवा, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था एक सौ चौहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है, मतलब नेचुरल सोर्स कौन सा है, तो ये सूर्य है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया हुआ था ये 175 नंबर क्वेश्चन दिया हुआ था। इसमें कह रहा है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट की योजनाबद्ध व्यवस्था के घटक को एक्स के रूप में दिखाए गए किस भाग को। यहाँ आप देख रहे हैं कि ये डैम है या रिजर्वायर इसको कह सकते हैं, और ये जो है ना ये सर्च टैंक है। सर्च टैंक के आगे जो ये लाइन लगी है ये पेन स्टॉक है। सर्च टैंक का जो काम होता है वो पेन स्टॉक को क्षतिग्रस्त होने से बचाने का काम करता है। तो फिलहाल इसका नाम पूछा था तो इसको हम कहेंगे सर्च टैंक, जो ऑप्शन नंबर बी पे दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सर्च टैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था वो एक सौ छिहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन सा है, मतलब नॉन कन्वेंशनल।
इसमें क्या करना है कि इसमें एक सौ छिहत्तर नंबर में कह रहा है कि एक गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन सा है, मतलब नॉन कन्वेंशनल। इसका मतलब ऐसा एनर्जी स्रोत जो समाप्त होने वाला न हो। लिग्नाइट जो होता है ये कोयले के टाइप में आता है। जैसे कोयला जो होता है वो चार टाइप में आता है, एक पीट कोयला होता है, एक लिग्नाइट होता है, इसी को भूरा कोयला भी कहते हैं, और एक बिटुमिनस होता है और एक एंथ्रेसाइट होता है। जो सबसे सर्वोच्च कोटि का कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है और जो निम्न निम्न क्वालिटी का कोयला होता है वो पीट होता है। यहाँ जो है कोयला लिग्नाइट दिया हुआ है तो ये भी समाप्त होने वाला एनर्जी सोर्स में आएगा, इसलिए ये नहीं होगा। बी पे दिया हुआ है सनरेज, सूर्य की किरणें, ये समाप्त होने वाली नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। बाकी इसके ए ऑप्शन और संग्रहित पानी और चूर्णित पोलराइज कोयला, ये जो है ये कन्वेंशनल के सोर्स हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये चौहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि कंट्रोल पैनल वायरिंग में वायरिंग एसेसरी, इस एसेसरीज का नाम क्या है। जब आप कंट्रोल पैनल की जब वायरिंग करते हैं तो उसमें एमसीबी, आइसोलेटर इस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट जब लगाते हैं तो इसकी आवश्यकता होती है। इसको हम कहते हैं डीन रेल। डीन रेल का प्रयोग वहाँ किया जा, जाता है जहाँ पे बिना स्क्रू के स्लाइड पे एमसीबी, आइसोलेटर इस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट लगाने के लिए हम डीन रेल का प्रयोग किया जाता है, बिना स्क्रू के प्रयोग पे, और इस पे हम स्लाइड करके एमसीबी या आइसोलेटर को लगा देते हैं। यहाँ जो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है डीन रेल, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये पचहत्तर नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इस क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, फिलहाल एक का यहाँ पूछा है, बाकी का हम आपको बताएंगे। इसमें कह रहा है कि परिपथ में एक्स अंकित डिवाइस का नाम क्या है, इस डिवाइस को वो पूछ रहा है। तो ये डिवाइस का फिगर जो है ये ऐसे ड्रा है, तो इसको कहते हैं ओवरलोड कॉइल। आप याद रखिएगा, ऐसा जब भी फिगर आए, ड्राइंग आए, तो आप उसको बताएंगे ओवरलोड कॉइल। ये जो है इसको हम कहते हैं एनओ, नॉर्मल ओपन, और इसको कहते हैं एनसी, नॉर्मल क्लोज, और इसको कहते हैं एक्सिलरी कंडक्टर। फिलहाल इसका पूछा था इसलिए इसको ओवरलोड कॉइल कहेंगे, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है ओवरलोड कॉइल, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये सतहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि कंट्रोल पैनल वायरिंग में प्रयुक्त गौण का क्या नाम है। इस फिगर को दिखाया गया है, इस फिगर का आपको नाम पूछ रहा है तो इसको कहते हैं क्रोमेट, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है क्रोमेट, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो अठहत्तर नंबर, इसमें कह रहा है कि पैनल बोर्ड में कौन सा डिवाइस आउटलेट और शॉर्ट सर्किट से बचाता है, मतलब ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट दोनों से कौन सा इंस्ट्रूमेंट प्रोटेक्शन देता है पैनल बोर्ड में, तो वो जो होता है एमसीबी होता है। एमसीबी का फुल फॉर्म जो होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, और इसकी रेटेड करंट रेटिंग जो होती है पाँच एम्पियर से साठ एम्पियर तक होती है। इसका अपडेटेड डाटा आ गया है, वो दे दे रहा है इस समय छः एम्पियर से तिरसठ एम्पियर, और इसकी जो वोल्टेज रेटिंग होती है वो 230 वोल्ट होती है। और ये जो प्रोटेक्शन देती है मैनुअली ऑपरेट होती है और शॉर्ट सर्किट और ओपन दोनों में प्रोटेक्शन देती है। ऑप्शन जो यहाँ दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो दो सौ सत्तावन नंबर, इसमें कह रहा है कि अल्टरनेटर की कैसे रेटेड किया जाता है, अल्टरनेटर की रेटिंग किसमें की जाती है, तो अल्टरनेटर हो या ट्रांसफार्मर हो, इन दोनों की रेटिंग आभासी शक्ति में की जाती है और वो रेटिंग होती है K V A, kilo volt ampere, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है K V A kilo volt ampere, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। किलोवाट जो दिया हुआ है ये मोटर और जनरेटर दोनों की रेटिंग जब हम करते हैं तो किलोवाट में करते हैं। मेगावाट जो होती है वो शक्ति का मात्रक होता है और केवीए जो होता है, डी ऑप्शन पे केवीए दिया हुआ है, इसका हम रेटेड करते हैं जब हम ट्रांसमिशन लाइन भेजते हैं तो उसकी रेटिंग केवीए में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था ये दो सौ अंठावन नंबर, इसमें कह रहा है कि अल्टरनेटर में प्रतिशत वोल्टेज विनियमन की गणना करने के लिए फार्मूला क्या होता है। मतलब अल्टरनेटर में वोल्टेज रेगुलेशन का फार्मूला पूछा है, तो वोल्टेज रेगुलेशन इक्वल टू होता है no load minus full load upon full load into hundred होता है। इसमें जो है ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है full load minus no load, तो ये गलत हो जाएगा। बी जो दिया हुआ है no load minus full load upon full load into hundred, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो दो सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि 1000 आरपीएम 6 ध्रुव वाले एक अल्टरनेटर की आपूर्ति आवृत्ति की गणना कीजिए, अर्थात एन एस इक्वल टू एक सौ बीस एफ अपान पी। अब इसी फार्मूले में इसको हमको पुट करना है, तो इस फार्मूले को एक बार यहाँ लिखते हैं, एन एस इक्वल टू एक सौ बीस F upon P. N S का मान दिया हुआ है एक हज़ार इक्वल टू एक सौ बीस इंटू एफ का मान पूछ रहा है अपान फ्रिक्वेंसी का मान पोल जो दिया हुआ है छः दिया हुआ है। इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो से ये छः बार, दो छक्का बारह, छः है ना, छः दूनी का बारह, और दो से ये सौ कटेगा पचास, यानी पचास। और आवृत्ति निकाल रहे हैं तो इसका मात्रक जो होगा वो हर्ट्ज होगा, इसलिए जो ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन होगा पचास हर्ट्ज। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 260 नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि 50 हर्ट्ज की आवृत्ति पर दो ध्रुवों वाले एक अल्टरनेटर की गति ज्ञात कीजिए, अर्थात एन एस इक्वल टू एक सौ बीस एफ अपान पी। इसमें एक सौ बीस इंटू फ्रिक्वेंसी जो है 50 हर्ट्ज है अपान दो ध्रुव है, दो से ये कटेंगे दो छक्का बारह और छः पाँच तीस, यानी तीन हज़ार। और स्पीड ज्ञात कर रहे हैं तो वो आरपीएम में होगी, यानी तीन हज़ार आरपीएम, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है आप तीन हज़ार आरपीएम, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये, इसका नंबर पीडीएफ बनाते वक्त कट गया है, आप ध्यान से देखिएगा। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ये जो है ये कौन सा मेथड है, कौन सा तरीका है। आप यहाँ देखेंगे यहाँ पे जो है बस बार से थ्री फेज इंडक्शन मशीन को सप्लाई दिया जा रहा है। बस बार का जो फेज क्रम होता है हमारे इंडिया में आर वाई बी होता है, रेड येलो और ब्लू होता है। और इस थ्री फेज इंडक्शन मशीन के शाफ्ट पर एक मोटर लगी है। तो इसका जो मैकेनिज्म होता है कि जब हम थ्री फेज इंडक्शन मशीन को थ्री फेज सप्लाई देते हैं तो इसके शाफ्ट पर ही ये मोटर लगी है। जब ये three phase money three phase induction machine start होती है तो उसी शाफ्ट पे कनेक्ट होने के कारण ये मोटर भी स्टार्ट हो जाती है। तो इस प्रकार का जो मैकेनिज्म होता है वो कैस्केड कंट्रोलिंग मेथड कहा जाता है और ये थ्री फेज इंडक्शन मशीन में लागू होता है।
और इसमें एक और क्वेश्चन बनता है कि कैस्केड कंट्रोल मेथड जो है वो कैसे प्रयोग किया जाता है। तो जब मोटर को थ्री फेज इंडक्शन मशीन को रोटर साइड से मशीन की कंट्रोलिंग करना हो तो वो कैस्केड कंट्रोलिंग मेथड का प्रयोग किया जाता है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कैस्केड कंट्रोलिंग मेथड, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये ये क्वेश्चन वेरी वेरी मोस्ट है, इसको रिपीट होने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। आप ध्यान से इस न्यूमेरिकल को समझिएगा। इसमें कह रहा है कि 1440 आरपीएम घूर्णन कर रहे 7.5 एचपी स्क्वायरल केज मोटर द्वारा निर्मित बलाघूर्ण न्यूटन मीटर में ज्ञात कीजिए। इसके लिए फार्मूला होता है tau equal to nine point five five into watt बटा रोटर स्पीड। अब इस फार्मूले को आप एक बार यहाँ लिख देते हैं nine point five five into watt upon rotor speed. ये nine point five five into watt, watt के जगह पे एचपी दिया हुआ है सेवन पॉइंट फाइव एचपी और एक एचपी में सात सौ छियालीस वाट होता है, तो इंटू सात सौ छियालीस वाट अपान रोटर स्पीड जो दिया हुआ है वो चौदह सौ चालीस दिया हुआ है। ये टार्क का मान होगा। दोस्तों इसको जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो इसका कैलकुलेशन होकर के जो रिजल्ट आएगा वो छत्तीस दशमलव छः आएगा और टार्क ज्ञात कर रहा है तो इसका मात्रक न्यूटन इंटू मीटर होगा। आप इसको एक बार इसका कैलकुलेशन कीजिएगा और देखिएगा छत्तीस दशमलव छः आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आता है तो हमें कमेंट कीजिएगा, हम इस क्वेश्चन को ज़रूर आपको बताएंगे। फिलहाल इसका जो आंसर होगा वो छत्तीस दशमलव छः न्यूटन इंटू मीटर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एक सौ नवासी नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। ये क्वेश्चन जो है ये वेरी वेरी मोस्ट है, ये कंपटीशन एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है। अभी एनएफएल का एग्जाम हुआ था, नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड का, उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है और आपके CBT एग्जाम में भी ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। इसमें कह रहा है कि रोटरी स्विच के किस प्रकार के डिजाइन का सचित्र वर्णन किया गया है। रोटरी स्विच, तो ये जो है ना ये क्वाइन के स्लॉट को प्रदर्शित किया गया है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, सीके का स्लॉट यानी क्वाइन स्लॉट, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये क्वेश्चन, इसमें आप देख रहे होंगे कि ये बस बार है, बस बार आर वाई बी, और यहाँ से सप्लाई कनेक्ट है और यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लगाया गया है, ऑटो ट्रांसफार्मर, और यहाँ पे थ्री फेज इंडक्शन मशीन है। तो ये जो स्टार्टर है ये ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर दिया हुआ है। इसका ऑप्शन ए जो दिया हुआ है ये DOL starter, direct online starter, इसका प्रयोग हम सिंगल फ़ेज़ मशीनों में करते हैं और इसकी जो रेटेड होती है पाँच एच पी तक प्रयोग करते हैं। बी पे जो दिया हुआ है ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें कह रहा है कि एसी थ्री फ़ेज़ कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति की गणना कीजिए, अर्थात सिंक्रोनस स्पीड पूछा है तो सिंक्रोनस स्पीड को एनएस कहते हैं और एनएस इक्वल टू होता है 120 एफ अपान पी होता है। एनएस को सिंक्रोनस स्पीड कहते हैं और एफ जो है फ्रिक्वेंसी है और पी जो है वो पोल है। तो ऑप्शन जो दिया हुआ है पहला सिंक्रोनस स्पीड इक्वल टू 120 एफ अपान पी, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था ये 19 नंबर, इसमें कह रहा है कि किस वोल्टेज ड्रॉप को एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है। तो ये जो है ये आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप होता है और इसके नीचे वाला जो ड्रॉप है वो वोल्टेज ड्रॉप होता है। फिलहाल इसके ऊपर वाले को पूछा है तो इसको आप कहेंगे आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप। ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर उसके नीचे वाले पार्ट को दिखाता तो उस कंडीशन में हम आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप टिक करते। फिलहाल यहाँ ऊपर वाले पार्ट को पूछा है इसलिए यहाँ आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था तैंतालीस नंबर, इसमें कह रहा है कि ये एक्स के रूप में दिखाए गए स्लॉट का नाम क्या है। तो ये की वेव होता है। जब इस पार्ट को आर्मेचर स्लॉट पे, स्लॉट सॉरी दोस्तों शाफ्ट पे, जब इसको हम आर्मेचर शाफ्ट पे स्थापित करते हैं ई की इस की होल का प्रयोग जो किया जाता है वो शाफ्ट पे पकड़ मजबूत करने के लिए इस की होल का प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो नाम पूछा है उसको हम कहेंगे की वे, यानी टू फिक्स the की वे, कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, यानी ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है तेरह नंबर में कि डीसी जनरेटर के किस भाग को यहाँ दिखाया गया है, इसका नाम क्या है। तो इसको हम कहते हैं बॉडी, बॉडी कहेंगे या योक कहेंगे या फ्रेम कहेंगे। इस पूरे पार्ट को हम या तो बॉडी कह सकते हैं या योक कह सकते हैं या फ्रेम कह सकते हैं। जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है योक या फ्रेम, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो 144 नंबर, इसमें कह रहा है कि रिवाइंडिंग प्रक्रिया में यह क्रिया क्या है। तो ये जो है ना, ये वेजेस डालना कहते हैं या हटाना कहते हैं। इसमें जो होती है बांस की फट्टी होती है जो स्टेटर के अंदर डाली जाती है कि जब हम वाइंडिंग करते हैं तो वो एक दूसरे को पृथक करे, आपस में शॉर्ट सर्किट होने से बचाने के लिए इस बांस की फट्टी या फच्चे डालते हैं। तो यहाँ जो ये क्रिया किया जा रहा है, ये बांस की फटे या वेजेज को निकाला जा रहा है, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है कि वेजेज को हटाना, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें कह रहा है कि ये कौन से स्टार्टर का संकेत है, सिंबल है। तो ये जो सिंबल है ये ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का है, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। तो दोस्तों यही क्वेश्चन थे जो हमको स्टूडेंट ने भेजा हुआ था, आपके बीच इसको एक्सप्लेन हम कर दिए। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो हमें आप कमेंट कीजिएगा, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। और साथ ही साथ आपसे दोस्तों निवेदन रहेगा कि ऑल ट्रेड जैसे इलेक्ट्रीशियन, फिटर, वेल्डर और डीजल मैकेनिक, इन सभी स्टूडेंट से मेरा निवेदन है कि वो सभी स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो हम एक नया कंटेंट कंटेंट लाने वाले हैं, जो शाम को दो घंटे यूट्यूब पे लाइव वर्कशॉप कैलकुलेशन और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी का, वो जल्द से जल्द लाएँ। क्योंकि हमको अभी यूट्यूब द्वारा परमिशन नहीं मिल पा रहा है। यदि आप अधिक संख्या में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमें यूट्यूब की तरफ से परमिशन मिल जाएगी ऑनलाइन पढ़ाने के लिए, तो आपको हम उतना ही जल्दी आपके बीच ये कंटेंट लाएंगे। तो हम उम्मीद करते हैं कि इसका आप कोई हमको पॉजिटिव रिजल्ट आप सभी स्टूडेंट मिल करके देंगे। तो इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।